हेलो दोस्तों, Live World में फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए फिर से हाजिर हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। आज हम देखेंगे कि अगर आप ब्लॉगर पे अपना ब्लॉग जो है रन करते हैं तो आपके लिए बेस्ट थीम क्या है। वैसे तो बेस्ट थीम आपको बहुत सारी मिल जाती है, लेकिन वहाँ पे क्या है कि आपको कुछ पे करना पड़ता है। लेकिन आज हमको हम देने वाले हैं फ्री में बहुत ही अच्छी यूआई डिज़ाइन वाली चार या पांच ऐसी थीम जिसको आप यूज़ करके अपने ब्लॉगर का जो है लेआउट पूरी तरीके से चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले चलिए देखते हैं कि पहले एक नंबर पे कौन सी है और आपको रन करके भी दिखाएंगे। आप देख सकते हैं कि मेरे एक ब्लॉग है ब्लॉग पोस्ट डॉट कॉम और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐड भी आ रहा है, लेकिन यहाँ पे जो थीम है ये ब्लॉगर के द्वारा जो बाय डिफ़ॉल्ट दी जाती है वो मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं बीच बीच में ऐड भी आ रहे हैं। तो मैं जब भी ब्लॉग पोस्ट पे अपना यूज़ करता हूँ एडसेंस तो ऑटो ऐड को यूज़ करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे हमको मैनुअली पेस्ट करने में बहुत ज़्यादा कोड लगता है और जब ज़्यादा कोड हम यूज़ करेंगे अपने ब्लॉग पे तो हमारे ब्लॉग की स्पीड पे इफेक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑटो ऐड यहाँ पे आ रहा है दो पोस्ट के बीच में। तो हम चलते हैं अपने पहले थीम पर। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को अपने छोटे से इंट्रो के साथ। ओके दोस्तों, सबसे पहले टेम्पलेट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आप ऐसी कोई ब्लॉग रन करते हैं जो कि वीडियो बेस है तो यहाँ पे आपको ये बेस्ट रहेगा। इसका नाम है फिल्मैक्स। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्ट इस पे पहुँच सकते हैं और इसको चेक कर सकते हैं और इसका डाउनलोड लिंक भी आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो अगर आपकी वीडियो बेस कोई ब्लॉग है तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं, आपका लेआउट बहुत ही बेस्ट रहेगा। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का लेआउट आएगा। इस पर जब भी कोई क्लिक करेगा तो सिंगल पोस्ट भी आप देख सकते हैं किस तरीके की सिंगल पोस्ट दिखेगी। यहाँ पे आपकी सिंगल पोस्ट आ रही है, ऊपर आपका ट्रेलर आ जाएगा। इस पर ट्रेलर को आप फुल इसमें देख सकते हैं, फुल व्यू करके। उस तरह नीचे आएंगे तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो जब भी कोई ब्लॉग आपको रैंक कराना रहता है तो सिर्फ अगर आप वीडियो वहाँ पे लिंक करेंगे या सिर्फ वीडियो वहाँ पे अपलोड करेंगे तो उतना जल्दी रैंक नहीं होता जब तक कि वहाँ पे आपको कुछ टेक्स्ट फॉर्मेट में ना लिखे हों। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा फॉर्मेट भी आपको मिल जा रहा है टेक्स्ट का। तो ये हो गया नंबर एक पे। यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं कि बॉटम में आपको क्या क्या मिल जा रहा है यहाँ पे। तो यह पूरा आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं अगर मेरे जो लिंक है उससे आप इसको डाउनलोड करेंगे तब। इसी तरह देखते हैं कि दूसरे नंबर पे कौन सा टेम्पलेट है। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा हेथर। तो इस तरीके का अगर आप कोई ब्लॉग है, अगर क्लीन यूआई डिज़ाइन है, जैसे आप ट्रैवल का बना सकते हैं, यानी मल्टीपर्पज़ के हिसाब से, कोई ये नहीं है अगर आप ब्यूटी का भी बनाना चाहें तो ब्यूटी का बना सकते हैं। तो इस तरीके का आपका लुक दिखेगा होम पेज का। यहाँ पे साइट में आपको विजिट्स मिल जा रहे हैं पॉपुलर पोस्ट के, और यहाँ पे कुछ और अलग-अलग विजिट्स से मिल जा रहे हैं, सब्सक्राइबर का मिल जा रहा है, न्यूज़लेटर के लिए आप दे सकते हैं।
सिंगल पोस्ट की बात करें तो जब सिंगल पोस्ट को आप ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का आपका सिंगल पोस्ट मिलेगा। आपको राइट हैंड में आपका साइड बार मिल जाएगा, यहाँ पे पॉपुलर जो पोस्ट रहेगी वो दिखेगी और कुछ इस तरीके से आपकी यूआई डिज़ाइन है, बहुत ही क्लीन है। इस तरह यहाँ पे तीसरे जो है फ्लेमिंगो, इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके की आपकी डिज़ाइन देखने को मिलेगी। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही क्लीन यूआई डिज़ाइन की गई है और बहुत ही स्पीड में आपका ये लोड होगा। जब तक अगर ज़्यादा आपका कॉम्प्लिकेटेड रहता है टेम्पलेट तो उसको लोड होने में टाइम भी लगता है। तो कोशिश करिए कि जितना क्लीन यूआई डिज़ाइन आपको मिले वो यूज़ करिए। बहुत ज़्यादा आपके होम पेज पे बहुत ज़्यादा विजिट्स रहती हैं तो उससे आपकी स्पीड पे जो है इफ़ेक्ट पड़ता है। और जब भी आपकी कोई पोस्ट रैंक होती है तो जब भी विजिटर आते हैं तो उस सिंगल पोस्ट ही पे ज़्यादातर आते हैं, पोस्ट पे आएंगे या पेजेस पे आएंगे। होम पेज पे वो तो अगर नेविगेट करते हैं तब आपके होम पेज पे आते हैं, ज़्यादातर लोग पोस्ट या पेज पे आते हैं। तो आप होम पेज को ज़्यादा ध्यान ना देके आप सिंगल पोस्ट पे ध्यान दीजिए कि आपकी सिंगल पोस्ट किस तरह की दिख रही है। तो यहाँ पे हम सिंगल पोस्ट को भी ओपन करके देख रहे हैं तो यहाँ पे आपको राइट साइड बार नहीं मिल जा रहा है, आपको फुल स्क्रीन का मिल जा रहा है। तो इस तरीके की अगर आप कोई वेबसाइट या कोई ब्लॉग क्रिएट करना चाहते हैं तो इसको यूज़ कर सकते हैं। इस तरह यहाँ पे चौथे इसकी बात करें तो यहाँ पे मिल जाता है कैथरीन टेम्पलेट। तो यहाँ पे भी अगर आप कोई इस तरीके का ब्लॉग क्रिएट करते हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपना ऐड लगा सकते हैं, बैनर ऐड। इस तरह नीचे आएंगे तो यहाँ पे भी आप बैनर ऐड लगा सकते हैं। और यहाँ पे राइट साइड बार में आपको जो पॉपुलर है वो दिखेगा। इसी तरह नीचे आप आएंगे तो नीचे भी आपको देख सकते हैं कि आपके फुटर में कुछ इस तरीके का दिख रहा है। फुटर में आप इस तरीके से अपना जो भी लोगो और ये सब क्रिएट करके यहाँ पे लगा सकते हैं। इसी तरह यहाँ पे पांचवें जो टेम्पलेट की बात करें तो पांचवा जो टेम्पलेट है हम खुद आपको इंस्टॉल करके दिखाएंगे। ये जो मेरा है ब्लॉग, इसको हम चेंज करेंगे अभी आपके सामने। तो यहाँ से हम जाएंगे थीम में, इन सभी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे जो यूज़ कर रहे थे, हम नीचे वाला इसको यूज़ कर रहे थे, हम इसका बाय डिफ़ॉल्ट जो मिल जा रहा है नीचे, नीचे वाला ये यूज़ कर रहे थे। तो हमको चेंज करके आपको दिखाना है कि पांचवा किस तरीके का आपको दिख रहा है। तो जब भी आप कोई टेम्पलेट नया ट्राई कर रहे हैं और आपके ब्लॉग पे ज़्यादा पोस्ट है तो आप मेक श्योर कि आप उसका बैकअप ले लिया करिए, उसके बाद आप उसको चेंज करिए। तो बैकअप करके आप इसको बैकअप कर लीजिए ताकि अगर किसी वजह से आपकी पोस्ट डिलीट हो जाती है, कोई ऐसा एरर आ जाता है तो आप फिर से आप उसको रिस्टोर कर सकें। तो यहाँ से हम बैकअप ले चुके हैं। तो बैकअप लेने के बाद आपको करना क्या होगा कि आपको रिस्टोर करना पड़ेगा। रिस्टोर पे क्लिक करेंगे, अपलोड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम अपलोड कर देंगे ब्लॉगर के टेम्पलेट को। तो यहाँ पे आपको मिल जा रहा है सोरा एस सी ओ, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे, ओपन पे क्लिक करते हैं।
थीम रिस्टोर दे रहा है, हम व्यू ब्लॉग पे क्लिक करके आप देखते हैं कि चेंज हुआ कि नहीं हुआ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आपका ब्लॉग जो है कम्प्लीटली चेंज हो चुका है। अब यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं, ऊपर यहाँ पे अपना ऐड लगा सकते हैं, नीचे आप यहाँ पे ऐड लगा सकते हैं। इसी तरह नीचे जब आप आएंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐड के ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे भी आप बैनर ऐड जो है लगा सकते हैं। कस्टमाइज़ कैसे करना है, कस्टमाइज़ करने की अगर बात करें तो आपको थीम में जाना होगा, लेआउट में जाएंगे। लेआउट में जाने के बाद यहाँ पे आपको कस्टमाइज़ के फुल ऑप्शन मिल जाते हैं, इनको आप यूज़ कर सकते हैं कहीं पे भी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जितनी भी विजिट्स हैं सबको कस्टमाइजेबल दिया गया है, यानी आपकी जो थीम है प्रीमियम है लेकिन यहाँ पे आपको फ्री में दिया जा रहा है, तब आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर यही आप इसका डेमो वर्जन आप यूज़ करेंगे तो बहुत सारी विजिट्स जो होती हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट इनबिल्ड रहती हैं। अगर आपको उसकी जानकारी H T M L C S S की, तब उसको आप चेंज कर सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं चेंज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको जितनी भी विजिट्स मिलेंगी सब ओपन मोड में मिलेंगी, आप इसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ हम देख सकते हैं कि H T M L JavaScript दिया गया है, इसको आप इसको जो भी चेंज करना चाहिए यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो एग्जांपल के लिए हम ऊपर का हेडर जो है इसको चेंज करते हैं। ऊपर का जो हेडर है तो हम आएंगे ऊपर ब्रेकिंग न्यूज़ के ऊपर मेन्यू, मेन्यू के ऊपर आपको हेडर दे सकते हैं, यहाँ दिया है हेडर। इसको एडिट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारा जो कोड है वो हम उसको कोड को हम पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ से अपना कोड जो है ले लेते हैं एडसेंस का। यहाँ पे हम अपना जो भी बैनर ऐड रहेगा उसका हम कोड यहाँ पेस्ट करेंगे। कोड पेस्ट करने के बाद हम सेव पे क्लिक कर देंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद एक दफ़ा नीचे आपको यहाँ पे भी सेव की बटन मिलती है, इस पर भी क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आप अपने ब्लॉग को जो है रिफ्रेश करके देखिए, यहाँ पे बैनर ऐड जो है चेंज हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं गूगल के द्वारा चूँकि मेरा अप्रूव है तो यहाँ पे आपको बैनर ऐड देखने को मिल जा रहा है। इसी तरह अगर आप नीचे वाले को चेंज करना चाहते हैं तो नीचे आएंगे, यहाँ पे दिया है, इसको भी आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं। सिंपली आप इस कोड को आपको रिमूव करना है, रिमूव करने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए अपना कोड। उसके बाद सेव पे क्लिक कर दीजिए। एक दफ़ा नीचे से आपको सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करने के बाद आप इसको रिफ्रेश करेंगे तो नीचे का भी बैनर ऐड जो है चेंज हो जाएगा और यहाँ पे भी एड्स आना शुरू हो गया। अब बाकी बात यहाँ पे आपका कि अगर फॉलोअर्स और ये सब चेंज करना चाहते हैं तो आपका जो भी पेज लिंक रहेगा उस पेज लिंक को आपको यहाँ पे पेस्ट करना होगा और उसके बाद इसको आप चेंज कर सकते हैं। तो उसको भी आपको चेंज करके एक दो दिखा देते हैं कैसे करना है। फॉलोअर्स की एडिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हैश का निशान दिया गया है, इसमें आपको अपना जो भी यूआरएल रहेगा उस यूआरएल को यहाँ पे पेस्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ट्विटर का है तो ट्विटर के सामने ट्विटर का देना पड़ेगा। उसी तरह यहाँ पे फेसबुक का है तो फेसबुक के सामने जो दिया रहेगा हैश, इसको रिमूव करके अपना यूआरएल जो है पेस्ट कर देंगे तो आपका लिंक हो जाएगा जो भी पेज रहेगा यहाँ पे। तो हम इसको बाद में करेंगे, हमारे पास लिंक होना चाहिए, अभी टाइम लगेगी उस पर जाएंगे तो।
तो इस तरीके का आपका पेज दिखेगा। इसी तरह नीचे का जो बैनर ऐड है इसको भी आप चेंज कर सकते हैं। तो यह नीचे भी आपको एक मिल जाएगा। यहाँ पे नीचे भी देख सकते हैं H T M L JavaScript दिया गया है, इस पर एडिट पे क्लिक करेंगे और नीचे का जो भी यहाँ पे कोड रहेगा इसको आप सेलेक्ट करके आप इसको अपडेट कर दीजिएगा, अपना जो भी कोड आईडी रहेगी। सेव पे क्लिक करेंगे और यहाँ से एक दफ़ा और सेव पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद हम अपने ब्लॉग को रिफ्रेश करेंगे। नीचे भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भी ऐड जो आना शुरू हो चुका है। इस तरीके से आप यहाँ पे ऐड के इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉपीराइट जो बन के आ रहा है, आपका जो ब्लॉग पोस्ट का नेम है वही आ रहा है। अगर यही आप डेमो वर्जन यूज़ करेंगे तो यहाँ पे जो इस कंपनी रहेगी उसका यहाँ पे आएगा। तो इस तरीके का अगर आप मैगजीन बुक या कुछ इस तरीके का ब्लॉग क्रिएट करते हैं तो उसके लिए आपके लिए बेस्ट रहेगा। इसी तरह अगर आप न्यूज़ वेबसाइट क्रिएट करते हैं और उसके लिए अगर कोई टेम्पलेट यूज़ करना चाहते हैं तो आपको इसका भी लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्योंकि ये मेरे पास डाउनलोड मोड में है, मैं आपको इसको व्यू करके नहीं दिखा सकता। तो मैं इसको आपको इंस्टॉल करके दिखाता हूँ कि किस तरीके का दिखेगा। मेरे पास पोस्ट भी है, तो आपको करना क्या है कि आपको सिंपली थीम में जाना है और जब भी कोई आप थीम चेंज कर रहे हो तो मेक श्योर कि आप उसको बैकअप लेके रख लीजिएगा। मैं एक दफ़ा बैकअप ले चुका हूँ इसलिए दोबारा नहीं ले रहा हूँ। रिस्टोर पे क्लिक करेंगे, अपलोड पे जाएंगे, यहाँ पे डाउनलोड में एक मिल जा रहा है न्यूज़ प्रीमियम टेम्पलेट, इसको हम ओपन करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मिल जा रहा है। सिंपली ओपन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे रिस्टोरिंग थीम हो रहा है। जिसे रिस्टोरिंग थीम हो जाता है हम व्यू ब्लॉग पे नीचे पे क्लिक करके आप इसको चेंज करके देखते हैं कि यहाँ पे चेंज हुआ कि नहीं हुआ। तो यहाँ पे देख सकते हैं न्यूज़ प्लस जो है कुछ इस तरीके की आपको डिज़ाइनिंग देखने को मिलेगी। यहाँ पे कुछ बिजनेस, फूड और फैशन दे रहे हैं, तो आप इसको एडिट कर सकते हैं। आपको सिंपली वहाँ पे यूआरएल जो अपना पेस्ट करना पड़ता है, उसके बाद आपकी जो कंप्लीट जो डिज़ाइन है वो चेंज हो जाएगी। तो इस तरीके से अगर आप न्यूज़पेपर थीम को यूज़ करना चाह रहे होंगे ब्लॉगर पे तो आप इसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो वर्डप्रेस में इस तरीके की थीम ज़्यादा मिल जाती है, लेकिन ब्लॉगर में भी अगर आप थोड़ा सा सर्च करें तो इस तरीके की आपको बहुत सारी टेम्पलेट फ्री में भी अवेलेबल हैं। तो मैं जितने भी यहाँ पे टेम्पलेट दिया हूँ वो सब आपको फ्री में अवेलेबल रहेगा और प्लस यहाँ पे कुछ और भी मैं टेम्पलेट को ऐड कर दूँगा, तो उन सब का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करिएगा और इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो से अपडेट होने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी दूसरे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thank for watching, take care, bye bye.